दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ निर्जला एकादशी की सही डेट क्या है। बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन हो रहा है कि कैलेंडर में 24 जून 2018 को निर्जला एकादशी लिखा हुआ है, पर इंटरनेट पे कई जगह 23 जून 2018 को निर्जला एकादशी का व्रत रखा जाना है ऐसा बताया जा रहा है। तो उन्हें किस दिन व्रत रखना है वो ये जानना चाहते हैं, इसलिए ये वीडियो आज मैंने बनाया है। तो नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल neeta vikram में आप सबका स्वागत है। मैं हूँ आपकी दोस्त नीता। आप सब कैसे हैं दोस्तों, ये बताने के लिए हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन में जय माता दी ज़रूर लिखिए। माता रानी हम सबका कल्याण करती हैं, हमें अपना आशीर्वाद देती रहती हैं और जो भी मेरे भाई बहन हमेशा जय माता दी लिखते हैं मैं उन सबको ढेरों धन्यवाद देती हूँ। दोस्तों, अगर आज आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए और इसके बाजू में बने हुए घंटी या बेल के आइकन को भी प्रेस करिए। इससे आपको मेरे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहेंगे। ये निःशुल्क है दोस्तों, तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट करके मुझे भी बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो चलिए हम आज का टॉपिक शुरू करते हैं। ये क्या कन्फ्यूजन हो रहा है, निर्जला एकादशी किस तारीख की है? तो दोस्तों, पंचांग पंचांग हम सभी के पास होता है नहीं, हम सब के पास होता है कैलेंडर, जिसमें कि डेट लिखी होती है, त्यौहार की तारीख लिखी होती है और तिथि लिखी होती है कि ये त्यौहार की तिथि इस समय से लेके इस समय तक रहेगी। पर जो पंडितों के पास होता है वो होता है डिटेल पंचांग, जिसमें कि उन्हें पता पड़ता है दिन क्या है, तिथि क्या है, नक्षत्र क्या है, करण क्या है और योग क्या है। किसी भी दिन में बहुत सारा जो टाइम होता है उसमें से केवल कुछ ही क्षण होते हैं जो कि शुभ मुहूर्त के होते हैं। ये सब बताने के लिए पंडित अपने पंचांग का प्रयोग करते हैं, जो बना होता है सूर्य के घूमने की और चंद्र के घूमने के जो स्पीड होती है उसकी गणना करके। तो यहाँ इन गणनाओं के द्वारा हम जो समय निकालते हैं उससे हमें पता पड़ता है कि कौन सी तिथि कब शुरू हो रही है और कब ख़त्म हो रही है। साथ ही साथ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि पंचांग आपके देश, काल और परिस्थिति के हिसाब से चेंज होता रहता है। अगर आप इंडिया में रहते हैं तो आप देखेंगे कि साउथ के लोग अलग पंचांग फॉलो करते हैं, वहाँ आप देखेंगे काल निर्णय या कुछ अलग तरह के पंचांग चलते हैं। जबकि आप जब आ, सेंटर में आएंगे, मध्य प्रदेश में आएंगे, वहाँ जबलपुर का पंचांग चलता है, लाला रामस्वरूप का कैलेंडर बहुत ज़्यादा मिलता है। वहीं आप अगर महाराष्ट्र में जाएंगे तो वहाँ दूसरा कैलेंडर मिलता है। तो हर एक जगह, चाहे चंडीगढ़ हो, दिल्ली हो, सब जगह के पंचांग अलग होते हैं, क्योंकि यहाँ पे टाइम का और जो डिग्रीज़ हैं उनका अंतर आता जाता है। तो अब मैंने काफ़ी सारे पंचांग देखे, तो उसके बाद मुझे ये समझ में आया कि पंचांग में थोड़ा सा टाइम का भेद है, अलग अलग पंचांग में थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है। तो ज़्यादातर देखा जाए तो भारत के सभी भागों में निर्जला एकादशी का दिन 23 जून बताया गया है। तो 23 जून को आप निर्जला एकादशी का व्रत निसंकोच रख सकते हैं। दोस्तों, ये मैंने काफ़ी सारे कैलेंडर और बहुत सारे पंचांग देखने के बाद देखा है। आपकी एकादशी का जो समय है 23 जून की आधी मिड रात्रि को ये शुरू हो रहा है। तीन बज के उन्नीस मिनट पे आपकी एकादशी की तिथि शुरू हो जाएगी, यानी दसवीं की तिथि आधी रात में ख़त्म हो जाएगी। तो तिथि को कैसे माना जाता है? जब सूर्य उदय होता है तो जो तिथि चल रही होती है हम उसका उपवास उसी दिन करते हैं। तो सूर्योदय के दिन 23 तारीख को ग्यारस की तिथि है, तो आप इस दिन उपवास करिए। ये तिथि रात्रि तक रहेगी, यानी इसमें तिथि का क्षय नहीं हो रहा है। तो आप जो अपना उपवास कर रहे हैं पूरा आराम से आप करिए, रात्रि तक आप उपवास करिए, यानी निर्जला रहिए, बिल्कुल आप श्री हरि विष्णु का नाम लेते रहिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का आप मन ही मन रटन करते रहिए, अपना व्रत उपवास अच्छे से रखिए। ये तिथि फिर 23 तारीख की आधी रात में ख़त्म हो जाएगी, यानी तीन बज के तेईस मिनट पे ये तिथि ख़त्म हो जाएगी। 24 तारीख को जब आप सुबह उठेंगे तब आपकी द्वादशी तिथि लग चुकी होगी, यानी आपका उपवास पूर्ण हो चुका है। अब आप सुबह उठने के बाद यहाँ पर व्रत का पारण करना है। तो दोस्तों, व्रत के पारण को लेके बहुत ही सिंपल कुछ नियम हैं। एक दिन में होते हैं 24 घंटे, 12 घंटे का दिन और 12 घंटे हम रात के मान लेते हैं। तो जो आपका शुरू का 12 घंटे है उसके जो चार भाग होते हैं, यानी तीन तीन घंटे के अंतराल पे हमने दिन को बांटा हुआ है। तो जो सबसे पहले सुबह के तीन घंटे होते हैं, जब सूर्य उदय होता है उसके बाद उन्हें हम पूजा पाठ का टाइम कहते हैं। इसके बाद के जो तीन घंटे होते हैं दोस्तों, इस समय पे आप व्रत उपवास खोल लीजिए। मैं आपको एकदम एग्जैक्ट टाइम नहीं बता रही हूँ, बट ये आप दस बजे के बाद व्रत उपवास खोल लीजिए। आप 10 बजे से लेके 12 बजे से पहले करीबन व्रत उपवास खोल लीजिए, क्योंकि जब एकदम सूरज सर पे चढ़ जाता है तब हमें व्रत उपवास नहीं खोलना चाहिए। या तो हम इसके पहले खोलें या जब सूरज अपने सर के ऊपर से आगे की तरफ निकल जाए आप तब खोलें। यानी या तो आप 10 बजे के आसपास अपने उपवास को खोल लीजिए चौबीस तारीख को, या आप अपने उपवास को खोलने के लिए फिर एक या डेढ़ बजे का टाइम रखिए। तो ये एक सिंपल सी टिप थी कि उपवास का टाइम किस तरह से देखा जाता है, कब आपको खोलना है। तो कई सारे लोग इसे बताते हैं हरिवासरा। हरिवासरा यानी श्री हरि का नाम लेना, भगवान की पूजा का जो सुबह का समय होता है हम उसे हरिवासरा कहते हैं।
आपको अब समझ में आ गया होगा कि दिन किस तरह से चार प्रहर में डिवाइड होता है और आपकी पूजा का समय, खाने का समय, भगवान ने हमें जो समय दिया है वो इस प्रकार से दिया है कि हम अपने हर काम को उस निमित्त समय पे करें। तो इस तरह से दोस्तों शुभ तिथि शुभ मुहूर्त में हम अपने काम क्यों करते हैं, क्योंकि हमें देवी देवताओं को प्रसन्न करना होता है। इस तरह से शुभ मुहूर्त में आप तिथियाँ देख के पूजा करते हैं तो आपको उस तिथि के द्वारा की हुई पूजा का पूरा का पूरा फल ज़रूर मिलता है। अब मैं आपको बता देती हूँ कि 24 जून मैंने देखा लाला राम स्वरूप के कैलेंडर जो जबलपुर में प्रकाशित होता है वहाँ 24 जून की तारीख दी हुई है एकादशी की। पर साथ ही साथ जब आप देखेंगे उस कैलेंडर में भी लिखा हुआ है कि उसके एक दिन पहले भी निर्जला एकादशी है। उन्होंने 23 जून में भी उसे तिथि भेद करके निर्जला एकादशी का व्रत लिखा हुआ है। साथ ही साथ उन्होंने बताया है कि ज्येष्ठ माह में जब गंगा दशहरा होता है तो ये अधिक मास पड़ा था जो बीच में, तो गंगा दशहरा एक महीने पहले हो गया है, तो इस कारण से ये तिथि भेद आया है। तो दोस्तों आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन मत पालिए, आप केवल 23 तारीख को श्री हरि विष्णु का नाम लीजिए, उपवास रखिए। उस दिन पूरे दिन आपको अच्छे से उपवास रखना है, प्रभु का नाम लेना है। और पूजा की विधि मैं आपको बता चुकी हूँ अच्छे से डिटेल में, तो आप मेरा या तो वो वीडियो देखिए जिसमें मैंने आपको निर्जला एकादशी, पांडव एकादशी और भीमसेनी एकादशी का 2018 में व्रत पूजन किस तरह से करना है ये पूरी विधि बताई हुई है। साथ ही साथ अब मैंने आपको डिटेल में तिथि का कंफ्यूजन भी दूर कर दिया है कि आपको ये व्रत रखना है 23 तारीख को, 24 तारीख को मत रखिए क्योंकि ज़्यादातर जगह ये व्रत 23 तारीख की तिथि में ही रखा जा रहा है। 23 को ग्यारस की तिथि पूरे दिन भर रहेगी, तो आप आराम से इस दिन व्रत रखिए, श्री हरि विष्णु का नाम लीजिए, पूजा कीजिए, उनका भजन कीर्तन करिए और 24 तारीख को इस व्रत का पारण यानी खोल दीजिएगा व्रत। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तिथि मुहूर्त किस तरह से देखे जाते हैं, हो सकता है आने वाले अपने किसी वीडियो में ज़रूर मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप घर पे बैठ के कैलेंडर को आराम से किस तरह से देख सकते हैं कि कौन सा समय शुभ होता है और शुभ समय कैसे देखा जाता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरे सभी वीडियो देखने के लिए हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन का पहला कमेंट ज़रूर देखिएगा दोस्तों। साथ ही साथ thanks for watching my video friends. अगली बार फिर आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों।